दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं किसी भी फोटो या इमीज का साइज घटा करके आप 100KB में कैसे कर सकते हैं दोस्तो जब हम कोई online फारम भरते हैं जैसे admission के लिए हो गया और कुछ भी फारम हम भरते हैं तो हां पर हमारा 100KB का फोटो होना जरूरी होता है तो इसे के लिए हम 100KB कैसे अपने mobile से ही compress करके उसको बना सकते हैं इसका size घटा करके 100KB कैसे कर सकते हैं आज इस वीडियो में आपको बताने बाला हूँ तो दोस्तों बताने से पहले मैं अपना छोटा introduction आपसे देना चाहता हूँ तो नमस्का दोस्तों स्वागत है हमारी YouTube चैनल पे आप इस चैनल को subscribe करें और support करें नीचे देख सकते हैं रेट का subscribe का बटन है उसको press करके जरूर से जरूर आप इस चैनल को subscribe करें तो चले चलते हैं अपने mobile screen पर और वहाँ पर हम live आपको दिखाते हैं कि कैसे आप उसको compress करके 100KB में बदल करके उसका सूटा size बना सकते हैं तो चले चलते है mobile screen पर तो दोस्तों किसी भी photo का या image का size 100KB में करने के लिए सबसे पहले आप अपने mobile की chrome browser में आईएगा यहां से chrome browser में आएंगे यहां पर click करेंगे आप देख सकते हैं यहां पर chrome browser है हम click किये और यहां पर आपको search कर देनी है एक word लिक करके यहां पर आपको search करनी है big pdf ठीक है तो आप यहां पर type करेगा big pdf और search कर दीजीगा search करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर website आ चुका है इसको आपको click करनी है और खोलनी है तो खोलने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कोने में teline.ka एक option है यहाँ पर इसको आपको प्रेज करनी है ठीक है तो prompt करने बाद दोस्तों कीलिक करने बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी सारीones आगई है तो यहाँ से हमें जाना है यहाँ पर ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि option है compress image तो इसको हमें select करनी है select करने बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर select image करके है option तो जिस-जिस image का आपको compress करना है Android kv में उसको यहाँ पर select करेगा यहाँ पर हम select image पर हम press करेंगे click करेंगे और यहाँ पर अपने gallery में आ जाएंगे तो यहाँ से हम फोटो एक ले लेते हैं यहाँ से आप देख सकते हैं एक फोटो है 226 kv का इसको हम ले लेते हैं लेने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ यहाँ compression level 60% है तो इसका size बनेगा 80 kv ठीक है तो लेकिन हम हमें यहाँ पर 100 kv में करना है तो 100 kv में करने के लिए यहाँ से हम compression level को घटाएंगे और बढ़ाएंगे ठीक है तो इसको हम घटा करके और करते हैं ठीक है यहाँ से हम करते हैं इसको 47% ठीक है इसके बाद हम यहाँ पर चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 47% हम compression label कर दिए और यहाँ पर हमारा नया size क्या हुआ 100KB ठीक है तो हमें 100KB में चाहिए था फाइल को और यहाँ से 100KB में नया size दिखा रहा है तो यहाँ हम click करेंगे download option पर और यहाँ से हमारा file यहाँ पर download हो चुका है तो ऐसे ही करके किसी भी फोटो को आप 100KB में बदल करके आप यहाँ से download कर सकेंगे और उसको use कर सकेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही तो दोस्तों उमीद करते हैं कि इस वीडियो से काफे को जानकारी आपको मिले होगी तो वीडियो पसंद आए तो दोस्तों आपका करतब है यहाँ पर सपोर्ट करना तो आप सपोर्ट करेगा और हमारा करतब है आपका क्वालिटी कंटेंट आपको देना तो हम अच्छा अच्छा वीडियो आपके लिए इस चैनल पर लाते रहेंगे बाइबाइ अच्छा वारा करता वीडियो आपके लिए इस चैनल पर वीडियो आपके लिए लिए इस चैनल पर